हेलो दोस्तों, हमारे एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आप लोगों को दिखाएंगे रीवा सीधी नई रेल लाइन के बारे में अब जल्द शुरू होने जा रही है। रीवा से सिलपरा और गोविंदगढ़ तक ट्रेनों का संचालन। तो आज हम आपको दिखाएंगे पूरी जानकारी, साथ ही दिखाएंगे कौन कौन से रेलवे स्टेशन से होकर चलेगी ट्रेन। तो वीडियो में बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रीवा सीधी नई रेल लाइन का जल्द होने वाला है उद्घाटन। आप लोगों को बता दें कि रीवा से गोविंदगढ़ तक पटरियां और प्लेटफॉर्म बनाने का काम पूरा कर लिया गया है। साथ ही रीवा से गोविंदगढ़ तक रेलवे ट्रैक बनकर तैयार हो चुके हैं। साथ ही रीवा से सिलपरा और गोविंदगढ़ तक ट्रेनों का संचालन शीघ्र ही शुरू होने वाला है। अब रीवा में चार रेलवे स्टेशन होंगे और अब दो नए रेलवे स्टेशन जुड़ने वाले हैं जो कि सिलपरा और गोविंदगढ़ होंगे। ये दोनों ही स्टेशन बनकर तैयार है और रीवा सिलपरा गोविंदगढ़ के बीच जनवरी या फरवरी माह 2023 से ट्रेन चलाए जाने की तैयारी रेलवे में शुरू कर दी है। वहीं रीवा सीधी सिंगरौली रेल लाइन का कार्य इस समय तेजी से चल रहा है। अब डब्ल्यूसीआर इन रेलवे स्टेशन के बीच ट्रेन चलाने की तैयारी में जुट गया है। पश्चिम मध्य रेलवे सलाहकार प्रकाश शिवनानी ने बताया कि यह बेहद खुशी की बात है कि रीवा में दो नए रेलवे स्टेशन शुरू हो रहे हैं। अभी तक रीवा जिले में दो रेलवे स्टेशन रहे हैं, जिनमें रीवा रेलवे स्टेशन और डभौरा रेलवे स्टेशन शामिल है। इनके साथ ही अब रीवा जिले में गोविंदगढ़ और सिलपरा रेलवे स्टेशन जुड़ने वाले हैं। जल्द ही पैसेंजर ट्रेन को जबलपुर से रीवा के बीच चलने वाली शटल ट्रेन को गोविंदगढ़ तक बढ़ाने की योजना है, जो रीवा के बाद सिलपरा रेलवे स्टेशन होते हुए गोविंदगढ़ की तरफ जाएगी और जबलपुर जाने के लिए भी ट्रेन गोविंदगढ़ से ही बनेगी। आप लोगों को बता दें कि 29 साल बाद पहली बार रीवा रेलवे स्टेशन से आगे कोई ट्रेन जाने वाली है। इसके लिए स्टेशन भी तैयार है और पटरी बिछाने का कार्य भी पूरा हो चुका है। बस इंतजार है तो सीआरएस यानी चीफ रेलवे सेफ्टी टीम के आने का, आकर यह तय करेगी कि ट्रैक में अभी क्या कमी है। यदि कमी नहीं मिली तो यहाँ ट्रैक मशीन भेजी जाएगी। इसके बाद रेलवे के अधिकारियों की टीम फिर ट्रैक का निरीक्षण करेगी। ट्रैक यदि पूरी तरह तैयार मिला तो रीवा से गोविंदगढ़ के बीच ट्रेन के संचालन को हरी झंडी मिल जाएगी। आप लोगों को बता दें कि रेलवे ने अभी तक यह नहीं बताया कि रीवा से गोविंदगढ़ के बीच कौन सी ट्रेन चलाई जाएगी। रीवा रेलवे स्टेशन में दिन भर खड़ी ट्रेनों में से कोई ट्रेन को रीवा गोविंदगढ़ के बीच चलाया जाएगा या फिर कोई नई ट्रेन को इस ट्रैक पर दौड़ाया जाएगा।
रेलवे द्वारा यह फिलहाल स्पष्ट नहीं हो पा रहा है, लेकिन ज्यादा संभावना रीवा जबलपुर शटल ट्रेन की बताई जा रही है। आप लोगों को बता दें कि अभी तक इन दोनों रेलवे स्टेशन में अभी स्टाफ नहीं आया है। रेलवे इन दोनों स्टेशनों में स्टाफ की शिफ्टिंग की तैयारी कर रहा है। जल्द ही रेलवे द्वारा स्टाफ की शिफ्टिंग कर इस रेल लाइन का संचालन शुरू किया जाएगा। तो आप लोगों को रीवा सिलपरा और गोविंदगढ़ रेलवे स्टेशन की जानकारी पाकर कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।